दोनों हाथ जोड के सीश्च कौंदे हुए उचारन करो जी सत नाम सिरी वाहे गुरू साहिब जी सत नाम सिरी वाहे गुरू साहिब जी दोहरा तुरक ना खुशिया के म करे के म करे ना कोटी बात हुण पाई से पाई रतन सिंग पंगू जी केंदे के मुगल हकूमत दा ए बादशा दिली दा गौहर अली जिस दा नाम है ए तुरकां दा बादशा खोटी गल चूठी गल करे भी क्यों ना उन जिनना ने साथ सो साल तों पारतनू गलाम बनाया हुए ते गुरू के मुठी पार सिंग जंगलां दे वे चरातां काटके इनना दा तक्ता हला दैन उन्हां फोजां दे बारे ए मुगल हकूमत चूठी गलना क्यों ना करे तुर्कन यो हिंदू अनही तो दीन मजब को का आत पारत दी तरती दे उते मुगलां दा ते हिंदूआं दा तुर्का हिंदूआं दा शुरू तो वाद विबाद चलदा आरे आ सी ते कहन दे खालसा पंथ ते मजलूमा दी रख्या करदा सी ये जुलम सनातन मत ते होएगा खालसा पंथ टाल बनके खड़ जावेगा किसे तर्मनाल नहीं बलके खालसे दा वैर जुलमी राजदेनाल है खालसा ना किसे ते वदी करदा है ते नाई गुरू का खालसा वदी पर सेनदा है पर मुगल हकूमत नू लगदा सी के एक एसा तारी हिंदू ने वैसे खाल सा किसे नल वितकरा नहीं करदा किसे तरम नल वैर विरोध नहीं पर एवी सच है के गुर्नानक दे सिखां दा कलगियां वाले दे पंथ दा अपने आप वेच एक बलंद हस्ती है कलगियां वाले दा पंथ संसार तो नियारा है इससे करके क्या जब लग खाल सा रहे नियारा तब लग तेज दियों में सारा खाल सा नियारा है तान गुरु गोबिन सिंग जी दे बचन ने करहूं खाल सा पंथ तीसर प्रवेसा जगे सिंग जो धे तरे नील पे सा सत गुरु गुरु गोबिन से महराज केंदे मेरा साजया गुरु का खाल सा पंथ अपने आप वेच एक बलंद हस्ती दा मालक है एक किसे कौम दा हिसा नहीं बढ़के एकाल पर खवाह गुरु दी परगट होई अकाली फोज है सोज़ पाईस है पाई रतन सें पंगू केंदे पार्त दी तरती ते तुर्कां ते हिंदुमादा बहुत सदियां तों बाद विबाद छिड़िया होया है हुन दिली दे बादशा गोहर अली ने मिश्टर लोणी अक्तर नू चूठ लखा दिता पर मिश्टर लोणी अक्तर ने भी उस से समय इंगलेंड दी राणी नू रिपोर्ट लेके पेजी नहीं कुछ साल बीत गए परण जीत सेंग मुलक्य संते चार साल बाद इस वारतां तो चार साल बाद पंजाब दी तरती ते शेरे पंजाब महराजा रणजीत सिंग जी ने अपना राज जमा लेया पर केंदे सातलुज तक शेरे पंजाब महराजा रणजीत सिंग जी ने राज जमाया बारा मिसला, फैजल पुरियां दी मिसल, सेंग पुरियां दी मिसल, शुकर चकियां दी मिसल, पंगियां दी मिसल, राम गडियां दी मिसल, करोडियां दी मिसल, फूल कियां दी मिसल, इन्ना बारा मिसला नू वाक वाक इलाके स्थापत कर दिते, इन्ना ने आपो अपने इला प्याड़ा इन्ना पंज राजियां दे इलाके वक्रे हो गए पर इते विवाद बड़ा बड़ा हो गया आपस देवेच फोट पह गई जदो शेरे पंजाम महाराजा रणजी सिंग जी ने सातलुज दर्या तक खालसा जी सारा इलाका अपने कबजे वेच किता एक बादशा तक दे उते बैठ गया तां उस तो बाद शेरे पंजाम महाराजा रणजी सिंग जी ने सातलुज तों इदर ले इलाके आ नूवी अपने राज दे वेच मलोना चाया पर उस वकत इन्ना पंजे राजियां ने सलह किती आपस दे वेच विचार किती कैसी शेरे पंजाम महार जा रणजी सेंग दे हुकम दे थले चलन दी वजाए क्यों ना अंग्रेज सरकार देनल संदी कर लिए अंग्रेज सरकार देनल समझोता कर लिए केंदे विवाद होया फोट पई ब्रिटिश सरकार अंग्रेज सरकार पहलना इस पंजाब दी तरती ते कबजा करना चाउं द पर जो तुसी कवोगे असी त्वाडे कम्मा कारां दे विच अडचन नहीं बणांगे रुकाबट नहीं बणांगे संधी हो गई पंजाब दी तरती दी उते पंजे राजयाने अंग्रेज जानू लिया करके स्थापत कर दिता लुद्याने सो आन बहाएं लुद्याने दी तरती ते लुद्पूर इदा पहला नाम सी लुद्याने दी तरती ते सतलोई तुं पार ले बनने शेरे पंजाब महराजा रणजीस सिंग दी फोज विचर दी सी सातलुई तो इदर ले बनने ब्रिटी सरकार पांज राजयां देना संदी करके समझोता करके विच्रन लग पई शेरे पंजाब महराजा रणजी सिंग जी ने जेस वकत सातलुई तो पार ले बनने राज थापत किता ते लुद्याने दी तरती तक अंग्रेज सरकार दी फोज पहुँच गई केंदे ए गल हैगी ये सम्मत बिक्रमी अठारां सो चोंट दी ते जे इरे विच्छों सत्वंजा साल माइनस कर दिये क्योंके जो ईश्वी है ओ सत्वंजा साल छोटा है ते ईश्वी साल दे नाल अठारां सो सत दी गल बन दी है सोखी पाशा वे समझिये हुन दो हजार बाई चाल रहे है ए अठारां सो सत इश्वी दी गल है मोडे उपारे उतारते ना अरणजीत सिंग दाल जोए सातल लोटों इदर ले बनने अंग्रेज सरकार ते पंजे राज हैं दी फोज सातल लोटों पार ले बनने शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंग दी फोज ने मोरचा सांबिया दो दाल्व गे पाव के दो सरकारा हो गई या पर इना दी संदी सी साथ लो इतों पाउर ले बने अंग्रेज सरकार नहीं जाएगी ते साथ लो इतों इदर ले बने शेरे पंजाम साराजा और अगार अंगी फोजनी आएगी केंदे इलाके बंडे गे दो दालोए पर खालसा जी मान करना चाहिदा है असी वारस किन्ना देयां उस वक्त भी एक गुरू की खालसा ही फोज सी जीडा सारियां इलाकां दे उते सिक्का जामदा सी राजियां ने इलाके बंडे सी अंग्रेश सरकार ने राज बंडेया सी शेरे पंजाब दा इलाका बखरासी पर उस वक्त भी शिरी अकाल तक सहब जी दे अते शरोमनी पंथ काली बुड़े दाल दे जथे दार सेंग साहिब अकाली बाबा फूला सेंग जी तेरा सो कोड सवार फोजां दे नाल माल भे दे इलाके वेच भी विच्चर दे सन ते केंदे अंग्रेज सरकार ने वेखना भी इलाके वंड दिते ने शेरे पंजाब दी फोज नहीं आउंदी एक केड़े गुरू की खाल साही फोज आ गई जेडी कोडेयां ते सवार होके आकाल आकाल गुरबर आकाल दा जाप कर दे वे पूरे पार्ट वेच विच्चर दीय मोगा दे इननु रोकन वाडा भी कोई ने अकाली फूला सिंग दे उते सरकारी राजयां दा हुकम नहीं सी चलदा क्योंके अकाली बाबा फूला सिंग अकाल तक दे जथे दार सन ए हस्ती सी खाल सा जी अकाल तक सहब दे जथे दार दी अंग्रेश सरकार ने पंजे राजया नू क्या के तुसां शेरे पंजाब नू थे कैदिता सतलूज दे पारले बनने रो पर एक केड़ा जथे दार है जड़ा तेरां सो को ओड़ सवार फोजां दे नाल तु आड़े इलाके वेच विचर के खंडे बाटे दे अमर्त दा परचार करके सिंग सजा रहे है एस दे उते पबंदी लाई जावे खाड़सा जी मान करना चाहीद है अकाल तक्त दे जथे दार दे उते सिंग सहव अकाली बाबा फूला सिंग जी दे उते जिनना उते संसार कर राजेयां दा हुकम नहीं सी चालदा पंजे राजे अंग्रेज सरकार नू कहन लगे के साड़ी तवानू ए चतावनी है एक गुरू की अकाली फोज है एक कोई राजा नहीं कोई मामली जरनेल नहीं एक अकाल तक्त दा गुरू खाड़सा पंथ दा जथे दार अकाली फूला सिंग है असी इस ते पबंदी नहीं ला सक दे क्योंके जे इस जथे दार ते पबंदी लाई ते साड़े नालना तवाडे राजदिया जड़ा पटिया जान गिया खाड़सा जी इस करके आज भी मान देनल क्या जान दा है के जथे दार होवे अकाली फूला सिंग बरगा जेडा मोके दे बादशानू लाची बेरी देनल बंदी जोरत राखदा होवे सो खाड़सा जी ओस वक्त भी जे कोई अजाद तोरते विचर दा सी ते अकाली बाबा फूला सिंग जी नहांग सिंग तेराइसो कोड़सवार फूजा देनल अजाद तोरते विचर देशन पार अनादपुर सहव दी तर्थी दिवते के अधे होले महले वाले दिन गुरू का खाड़सा पंथ पांचे या अकाली बाबा फूला सिंग जी तेरां सो कोड़सवर फोजां दे नाल पोंचे ते कहन्दे अंग्रेश सरकार ने नीती बनाई जित्थे जित्थे खाड़सा पंथ जोड मेले मनोंदा उस उस जगा ते जा करके इसाई मतदा परचार करके इना बारे कूड बोले आ जावे इना दे गुरू दे बारे कूड परचार जावे कहन्दे एक पासे होले महले ते अनांदपर सहब दी तरती ते अकाली बाबा फूला सिंग निहांग सिंग तक ते सजे गुरू की खाड साई फोज महले काड रही है ते एक पासे इसाई पादरी केंदे स्टाल ला करके कताबा बेच के गुरू खाड से पंथ प्रती कूड बोल रहा सी ते एक निहांग सिंग ने उस दी कूड पाशानू सुन लेया ते गुर्की निंदा सुने न कान पेट करे ति संकर पान केंदे उस नियांग सेंग ने उस से समय हुकम सना दिता जाके उस पादरी दा सोदा ला दिता सोदा ला करके वापस अकाली फूला सेंग को ला गए क्योंके मान सी उस फोज नू के जे असी कोज मोर्चा साम के जावांगे ते साड़ा जथेदार साड़ी जिम्मेवारी ओटेगा जथेदार ओई है जेड़ा अपनी फोजां दी जिम्मेवारी ओटे जेड़ा फोजां दी जिम्मेवारी ओटन तो पाज जावे ओ जथेदार नहीं हुंदा केंदे अकाली फूला सिंग जी कोल जदो निहांग सिंग सोदा लाके आया अकाली फूला सिंग परसान होए सरोपा हो दिता कहन लगे सिंगा तुम परवार नहीं करनी तेरे वास्ते अकाली फूला सिंग अपने सिर मुकदमा लवेगा केंदे ओदों फिर अंग्रेज सरकार ने मुकदमा चलाया शेरे पंजाब तक पहुँच किती गई पंजे राजहां तक पहुँच किती गई के अकाली फूला सिंग नू गिरफतार करके साड़े हवाले किता जावे ते खाडसा जी अकाल तक्त दे जथे दार दिये हस्ती सी के पंजे राजे थे शेरे पंजाब ने क्या अकाली फूला सिंग नू असी गिरफतार नहीं कर सक दे क्योंके अकाली फूला सिंग साड़े हदी इन नहीं बढ़के असी सारे दुनिया दे बादशा अकाल तक्त दे जथे दार अकाली फूला सिंग दे हुकमा दे इन चाल दे ह उस वकत ब्रीटीस सरकार ने अंग्रेश सरकार ने वेखिया के अकाल तक्त बहुत वड़ी पावर है ए अकाली फूला सिंग अपने आप वेचे कमहान हस्ती दा मालक है पहला इन्हा देउते खोज करके इस दी हस्ती नू अकाल तक्त दी ताकत नू कटाया जावे ते उस तो बाद फिर केस्तरां अकाली बाबा फूला सिंग जी दी हस्ती नू वेख करके अकाल तक्त सैब दी हस्ती नू वेख करके गुरू के खाल सई फोज दी हस्ती नू वेख करके फिर केस्तरां मिस्टर लोणी अक्तर खाल सई फोज जहां दे उते खोज करदा है ओ आपां होन सर अंग्रेज सरकार ने पंजे राजयाना संदी किती भी तौड़ा राज पागे से तरह रवेगा तौड़ियां फोजयां रहन गियां तौड़े महल रहन गे तक्त रहन गे पर तुसी चलोगे साधे हुकमा दे नाल ते ओधरों एवी बचन किता कैसी सातलुई दे पारले बनन आके हमला नहीं करांगे मुलक अन दिला से लाए मुलक मपूजा लिख दे ओ कैंदे ने इससे करके पंजे राजयानू ए दला सा जाओ गया के चलो शेरे पंजाब दे हुकमा दे वे चलन नालो चंगया अंग्रेज सरकार ने ना संदी करके चलिया जावे साधा राज पाग भी कायम रवेगा दोरा सो उबात उन्चित रखी लूनी अक्तर जर्नेल जदो है संदी हो गई मिस्टर लोनी अक्तर उदो लुद्याने दी तरती ते आया पर फिर वी ओदे मान दे विच ए गल डूंगी कड़ी गई सी के दिली दे बादशा गोहर अली ने जो कुछ सिखा बारे दसे है जदो मैं सिखानू वेखदां खालसयानू वेखदां ते गल बिल्कुल चूठी जाप दी है क्योंके ए आकी नहीं हो सकदे ए आतवादी नहीं हो सकदे क्योंके इन्ना ने किसे भी गरीब दा नुकसान नहीं किता किसे दा उत्यत्या चार नहीं किता मिस्टर लोनी अक्तर ने अपनी आखां देनाड वेकिया के जिते गुरू के खाल से पंत दा उतारा हुंदे देत अवाज जा पुखा है कोई के अंदे गुरू का खाल सा लंगर त्यार करके पहला शकदा नहीं गुरू नू पोग लाके फिर दूसरे नगारे ते चोट लाकरके उच् पुखा है ते गुरू के खाल से ने गुर्नानक दा लंगर त्यार किता है आ करके लंगर शकना करो जदो मिस्टर लोनी अक्तर ने वेखिया के ए खाल से ते दुश्मना नाल भी वितकरा नहीं कर दे जेडे दुश्मन खाल सेयां दी सूहा लैन वास्ते कई-कई समा खाल सा लंगर त्यार करके उनना दुश्मनानु भी कहना के पाई ए लंगर गुर्णानकदा है जदों जंग दे मैदान वेच कठे होँआंगे ते मुकाबला करांगे आउ होन वैर विरोध शड़के गुर्णानकदा लंगर शाकलो एक आरन है आ महा मारियां चलियां ओस वकत भी किसे वितकरेतों कारकर जाके लंगर पहुंचाया आज वी संसार दे वेच किते वी आपदा आजन दी है ते सब तो पहला गुर्णानकदे सिख जाके लंगर लंदे ने क्योंके लंगर किसे बंदे दा चलाया नहीं ए लंगर खोद खुदा गुर्णानकदा चलाया होया है गुर्णानक दे सिखाने कमाल कर दिती महा मारियां दे विच उक्सीजन दा लंगर वी चला दिता सो एक गुर्णानक दी कला है कलगियां वाले दी रहमत है पर मिस्टर लोनी अक्तर मानवे सोच दे के जो कुछ इना वारे दसिया चूटा जाप दे इस तरह हो नहीं सकदा ओदे मानदे विच ओ बार बार विचार चली जा रही है लोद्याने आए पुछी जब पे ओ संगन सें मेला प्रण सहब जी दी ताबिया ते खाल सा जी एक बहादर जथे दार एक जरनायल दे हुकमा दे विच नहीं चाल दे ओधों तक खाल सा जी फोट पैंदी है ते ओधों ही साड़े करा दे विच चोरी हुंदी है पंथ दे उते हमले हुंदे सो कलगियां बाड़े पाच्छा दे चरना विच अरदास करनी चाहिए दिया के पाच्छा पंथ नू लोड है के दबारा फिर गुरू खाल सा पंथ नू कठेया करन वास्ते कोई अकाली बाबा फूला सिंग वरगा जथे दारावे जड़ा अकाल तक ते खड़के दबारा फिर पंथ नू मेरी पीरी दा सिधान्त समझा करके अकाल तक सैब दे हुकमा दे वेच चलन दी सिखिया दवे सो सत्गुरु किर्पा करन असी एक हुए एका बाणी एको गोर एको शब्द विचार एक शब्द दी विचार करके गुरु ग्रंत ते गुरु पंथ दा सिधान्त कारकर दे वेच पहुंचाईए सो रहो विचार मिस्टर लोणी अक्तर लुद्याने दी तर तीते पोंच के दबारा फिर सिंगा दी खोज करदा है पाई रतंग सिंग जी केंदेश जर्नेल ने मिश्टर लोनी अक्तिर ने बार बार सोचया के इन्हादे करदारां विच कमी नहीं इन्हादे अचार विच कमी नहीं सिखाँदा करदार बड़ा ऊच्चा है ए तियां पैना नू माड़ी निगा नल नहीं देख दे बलके तियां पैना दी रखिया कर देने क्योंके गुरू का सिक रोजाना सुक्मनी साब दे विच पड़ दे पार्त्रे रूप ना पेख है नेतर साद की टहल संत संग हेत गुरू के खालसें दे रैत नामिया बेच लिखे है देख पराईयां चंगियां मावा पैना तियां जाना है खालसा जी ए गुरू के खालसें दा करदार है ते बेनती करां सादे पूरवजा ने सिखी दा अक्ष उच्चा चुकन वास्ते बोत वड़े करदार रखे ने एहो कारण है के गुरू क्या खाल सा पंथ दे जर्नेला दी उस्तत केवल सेख नहीं कर दे बलके ओ लोकवी कारदे ने जड़े गुलाम बनोन दी सोच रख दे सान। अज ओवी गुरू खाल से पंथ दे जर्नेला दे हत्यारा नू करपानह नू शीरी सहबा नू अपने म्यूजमा दे विच लगा करके वखोंदे ने लोका नू के ए तक्तावाडे ने इनना दा भी राज होया करदा सी क्यों क्योंके उनना दे करदार बड़े उच्चे सन। सो मिस्टर लोनी अक्तर दबारा चेतवेच विचार करदा है के जो दिली दे बादशाह ने लखाया सी ओगाल सची नहीं जाप दी मिस्टर लोनी अक्तर दा एक जूनियर कपतान सी गा माली कपतान उनु लिखिया पर इंग्लिश देवे चोदा नाम आया मरी कपतान ओ जूनियर सी गा इस करके लोनी अक्तर ने मरी कपतान नु अपने कोल बलाया जे जानत है बहुत जहान क्योंके ए जड़ा कप्तान सी गा लुद्याने दा अंबाले दा करनाल दा डिप्टी कमिशनर रह चुके आ सी ते पंजाब दी तरती बारे इनू काफी ग्यान सी गा इस करके मिश्टर लोणी अक्तर मरी कप्तान अपने कोल बलूंदा है अपने सिपाईयान नू पेजया के मरी कप्तान नू बलोणा करो ते मरी कप्तान अपने कोल बठा करके चंगी तरह गाल समझोंदा है के मिन्नू तेरे नल बोत जरूरी कम है मरी कप्तान नू मिश्टर लोणी अक्तर केंदा है मिन्नू खाल से आदी उत्पती बारे दस जेडिया फोजा अजाद विचर दिया है जेडियां फोजां दी उते सरकारां दा हुकम नहीं चाल दा मेनू इन्ना फोजां दी उत पती बारे दस के ए फोजां केस तरह परगट हुई आने केस तरह इन्ना खाल से आने खेन दे वेच पलां दे वेच राज पाग काईम कार लिया मेनू दसना कर केन लगा जो दिली दे बाजशा ने दस्या मेनू कोरा चूठ जापदा है क्योंके हो सकदा इन्ना दी मुगला देनल बानना उन्दी होए इस करके दिली दे बाजशा गोहर अली ने चूठ लखा दिता होए क्योंके पार्त दे वेच तुरकां दा हिंदूआं दा मेल नहीं बन रहा ते इस करके मुगल हकूमत कदे भी इन्ना फोजा बारे सच नहीं दस सक दी क्योंके इन्ना ने किन्ना जतना दे नाल बाद शाहा दे सूबया नू जित्तेया मेनू पता ओना चाहिए क्योंके बड़ी बड़ी गाल सी जेड़े बाद शाहा ने राज पूतान वगे लाया ओया सी खाल साजी साथ सो साल तो मुगल हकूमत ने अपना राज जमाया सी जदों कलगियां वाड़े पाच्छादा थापड़ा ले करके बंदा सिंग बहादर पंजाब दी तरती ते आया खाल साजी मिंटां सकिंटां दे विच मुगल राजदियां जड़ां पुटके रख दीतीयां नवाब बाबा कपूर सिंग जी ने सिंग साहे बाबा जसा सिंग अलू वालिया जी ने खाल साजी दिली दे लाड किले दे उते उन्नी वार केसरी निशान चलाया मुगल हकूमता नो अगे ला करके दुडाया मिश्टर लोनी अक्तर केंदा ये शोटी गाल नहीं के साथ सो साल तो राज कर रही, मुगल हकोमत दियां जडा पॉटके, उनना दे सूबिआँ दे उते, खाल स्याने अपना कदम जमाए, अपना सिक्का जमाए है, के साहले रायत ते कि म करहारे, कैस तरह वाद श्यालोग इननना रायत आननु दास्दै, किस तरह ओ बादशा लोक फोजदार लोक इनना मुठी परसिंगां तो हार गए बाई सूबे मुगल न पाहे बाई सूबे सन मुगल हकूमत दे कोड खाल साजी ते गुरु के या खाल सायाने साथ सो साल तो बाई सूबे या ते राज कर रही मुगल हकूमत नू पलाँ दे वेच हार दी तूड चटा करके अपने मुलकानू पेज दिता ते कईया दा सोदा ला दिता पाव उन्ना जुलमी राजयानू बक्षया नहीं जिन्ना जुलमी राजयाने पार्त दियां तियां पैना दे मुल पाए जिनना ने पार्तदा खजाना लुटिया खालसे ने पलां दे वेच मुगल राजदिया जड़ा पुटिया कई जजीराए समुंदर माए केस तरहां समुंदर दे सामने ए निके जे टोबे लड़ हटे क्योंके सरकारा नो समुंदर किया उस मिश्टर लोनी अक्तर ने के इनिया फोजा इन्ने हथियार पर फिर भी गुरू के खालसे ने टाकरा किता एक कोई मामली शक्षियत नहीं सो खालसा जी ए हस्ती ए खालसे आदी के दुश्मन पावें जितना मर्जी खालसे प्रती कूड बोले निन्दिया करे पर गुरू के सिख दा गुरू के खालसे दा जीवन ऐसा महान होना चाहिद है के खालसे प्रती कूड सुन के कोई खालसे कोल बवे न जदू ते खाल से दा ओरा, खाल से दा आला दोाला, खाल से दा जीवन एक हो जयांवे के एक वर दुष्मन वी माने वेच सोचे के ए बुरा नई, ए माडा नई, बलके ए ते संसार दा पड़ा करन बाला है जदों तन बाबा जुरावर सिंग बाबा फते सिंग सूबे सरहांददी कचैरी वेच गएने ना ते पावे उनना ते जुलम टाया जा रहा सी पर उस वकत मुगल हकूमत दे जर्नैल मानवेचे सोच दे जरूर सन के मानो हो फूल गुलाब सहाए के बबर शेर वांग गर जरह ए गुरू के लाल ए पापी नहीं बलके ए ते गुलाब दे फोल जापदे ने जिननने वजीद खादा सूबे सरहांददा वी मू बंद कर दिता सो ए खाल से दी हस्ती है के खाल से प्रती कोई कूडवी बोले तामी खाल सा जी तोंददे बदल सूरज दे प्रकाश नू लका नहीं सकदे खाल से जी हस्ती वी सूरज बरगी है सो शाथ गुर्पा करन आजदे प्रसांगवे चापा सरवन किता के किस तरां मिश्टर लोनी अक्तर ब्रिटी सरकार लुद्याने दी तरती ते पोँच दी है आउन वाले दिना देवे चापां पर संग सरवन करांगे के लुद्याने दी तर्तीते जदों एक मोलवी नू बला के मरी कप्तान इतिहास दी लिखाई करोंदा है ते किस तरह पाई रतन सिंग पंगू वेख देने के मोलवी सिखांद इतिहास बारे दस दै ते पाई रतन सिंग पंगू अंग्रेश सरकार नू फिर असली इतिहास गुरू के खाल से दा किस तरह लखोंदे ने आपां कल सरवन करांगे सो आओ एकवर शबद दा जाप करके खिमा दे जाचे को ये आओ कलगियां वाले पाच्छा नू हाजर जान के बेनती रूप शबद दा जाप करके फते दी सांज पाईये जी हे चुत हे पार ब्रह्म अविनासी अगनास हे पूरन हे सर्ब मैं दुख पंजन गुन तास हे संगी हे निरंकार हे निरगुन सब टेक हे गुबिंद हे गुण निदान जाकै सदाब बेक हे अपरंपर हर हरे है पी हो वनहार हे संतह के सदाब संग नेदार आयादार हे ठा कुरहों दासरो मैं निरगुन गुन नहीं कोई नानक दीजै नामदान राखो ही है आये प्रभ सरनागती किर्पानिद द्याल एक यखर हर मन बस्त कथा निता प्रत होत है सुनो स सिंग सुजान नानक गुरु गुबिंद सिंग जी सदा करें कल्यान नानक गुरु गुबिंद सिंग जी सदा करें कल्यान वाहि गुरु जी का खालसा है वाहि गुरु जी की फते हुले सोने हाँ